तो एट नंबर क्वेश्चन है हमारा Monohybrid Cross किसे कहते हैं, या Monohybrid Cross को समझाते हुए इसका वर्णन करना है आपको। कभी-कभी प्री चेक बोर्ड के नाम से दूसरा वाला नियम पूछ लेता है डाई हाइब्रिड क्रॉस, तो उसको भी देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। पहले ये समझते हैं Monohybrid Cross के बारे में। तो आपको ध्यान रखना है जिसे एक संकरण संकर, संकर संकरण कहते हैं। तो इसको कैसे हल करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है जो प्लांट होते हैं हमारे, तो प्लांटों में एक मोनो का मतलब ही यहाँ पर क्या होता है, आपको ध्यान रखना है Monohybrid Cross. तो इसको आपको ध्यान रखना है कि मोनो का मतलब होता है एक, तो हमें एक लक्षण को ध्यान में रखकर ही क्रॉस कराना है। जो हमारे मेंडल ने सात करेक्टर दिए थे उन सात में से हम एक लक्षण को ध्यान में रखकर, तो आपको लिखना है यहां पर एक लक्षण को ध्यान में रखकर, एक लक्षण को ध्यान में रखकर, मतलब आपको एक ही लक्षण को ध्यान में रखकर उसी लक्षण की अल्टरनेटिव फॉर्म वाले, अल्टरनेटिव फॉर्म वाले से हम कहते हैं पीढ़ी दर, पीढ़ी दर वाले पौधों के मध्य क्रॉस कराते हैं, पौधों के बीच क्रॉस कराते हैं, क्रॉस कराते हैं। तब इसे Monohybrid Cross कहते हैं, क्रॉस कहते हैं।
कहते हैं। अब आपको समझना है कि एक लक्षण कैसे, जैसे मेंडल ने सात करेक्टर दिए थे, सात पौधों के करेक्टर के बारे में बताया था, जिसमें प्रभावी अप्रभावी। तो हमने कहा यहाँ पर एक करेक्टर ले लेते हैं, जैसे एक करेक्टर पौधे की लंबाई ले लेते हैं, पौधे की लंबाई। तो मेंडल ने बताया था कि पौधे की लंबाई वाला करेक्टर हम लेते हैं, एक ही करेक्टर लिया है, दूसरा नहीं लिया। तो एक करेक्टर लेते हैं तो उन्होंने बताया कि पौधे की लंबाई में पौधा या तो लंबा होगा, लंबा टैल बोलते हैं जिसे, और इसका अल्टरनेटिव फॉर्म हमने कहा पीढ़ी दर, एक लक्षण है उसको ध्यान में रखकर उसी लक्षण की अल्टरनेट, इसका ही दूसरा अपोजिट अल्टरनेटिव क्या होगा आपको ध्यान रखना है, बौना, डॉर्फ या बौना लिख देते हैं, बौना। और इसको कैपिटल से दिखाते हैं, जैसे इसे कैपिटल टी कैपिटल टी, तो इसे स्मॉल टी स्मॉल टी से दिखा देते हैं बौना। अब आपको ध्यान रखना है ये एक करेक्टर है, एक लक्षण है, तो एक ही लक्षण को ध्यान में रखकर हमें क्रॉस कराना है। अब आपको ध्यान रखना है ये यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर तो इनमें दो पॉइंट और भी ध्यान रखना है। ये जो हमारा जो कैपिटल वाला होता है हमेशा ध्यान रखना, ये कैपिटल, ये आपको ध्यान रखना है हमेशा प्रभावी होता है, डोमिनेंट होता है, और ये आपको ध्यान रखना है हमेशा अप्रभावी होता है, रिसेसिव होता है, अप्रभावी, अप्रभावी होता है। तो आपको ध्यान रखना है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर हम समझें यहाँ पर कि इसमें तीन चार उदाहरण लिख देते हैं, ये हमने उदाहरण लिख दिए चार। तो आप कहोगे इसमें से प्रभावी अप्रभावी कौन सा है, तो आपको ध्यान रखना है ये देखो शुद्ध है तो ये कहलाएगा आपका प्योर टेल या शुद्ध लंबा। शुद्ध लंबा मतलब कोई भी मिलावट नहीं है, दोनों एक जैसे हैं। और यहाँ पर आप देखोगे तो ये कहलाएगा आपका शुद्ध बौना, मतलब इसमें भी कोई मिलावट नहीं है, शुद्ध बौना। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, दो हैं, एक कैपिटल भी है तो स्मॉल भी है, तो आपको ध्यान रखना है। हमने कहा ये कैपिटल वाले हमेशा प्रभावी होते हैं और ये अप्रभावी हैं। अगर पढ़ें तो हम क्या बताएंगे यहाँ पर, हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब अगर आपसे कहें तो आप कहोगे लंबा पौधा, एक प्रकार से ये क्या है, लंबा है। लेकिन लंबा कैसा है, शुद्ध है अशुद्ध? आप कहोगे हाइब्रिड है, दोनों क्या मिक्सर है। लेकिन ये वाले करेक्टर आपको दिखाई नहीं देते हैं, तो ये प्रभावी है, तो इसी का तो देखो नाम लिखा गया ये प्रभावी, तो यही तो है प्रभावी कैपिटल लंबा, इसका नाम नहीं आया बौने का। यहाँ पर भी देखो चाहे हमने उल्टा कर दिया इसको, तब भी ये क्या कहलाएगा, लंबा पौधा। और लंबा भी कैसा, विषम लंबा कहलाएगा, शुद्ध नहीं कहलाएगा विषम, क्योंकि जो छोटे जो बौना पौधा है वो छुप गया है, इसीलिए इसे विषम कहते हैं। तो यही पौधे हम क्रॉस कराएंगे। एक लक्षण था, अब एक लक्षण को ध्यान में रखकर हम क्रॉस करा देते हैं। यहाँ पर हमने मान लिया ये शुद्ध शुद्ध लंबा पौधा ले लिया, लंबा पौधा। अब शुद्ध लंबा पौधा कौन सा होगा, आपको ध्यान रखना है कैपिटल टी कैपिटल टी। और यहां पर हमने ले लिया शुद्ध बौना पौधा, बौना पौधा। अब इसको हमने स्मॉल से इसके अपोजिट बता दिया। वैसे तो डार्फ बोलते हैं, लेकिन डब्लू ना लिख करके आप डी ना लिख करके टी, स्मॉल इसके अपोजिट, तो हमने इसको स्मॉल से दिखा दिया। अब हमने क्या करा, इनका गैमीट बना लिए। और गैमीट कैसे बनाते हैं, तो हमने कहा इसमें अर्धसूत्री विभाजन से द्वारा इनको अलग कर दिया, अलग अलग कर दिया, दोनों के ही गैमीट बना लिए, दोनों के गैमीट बना लिए। गैमीट बनाएंगे म्योसिस के द्वारा, तो यहाँ पर टी कैपिटल, यहाँ पर कैपिटल टी, और यहाँ पर स्मॉल टी, और यहाँ पर स्मॉल टी। ये आपके कहलाते हैं गैमीट, गैमीट युग्मक। तो युग्मक बन गए। अब हमने कहा इनका क्रॉस दिखाना है, तो आपको क्रॉस दिखाने के लिए हमने क्या करा, इनको गोल बना दिया, बंद कर दिया, जिससे कि हम सही से दिखा पाएं। अब क्रॉस कराना है इसका इससे, दोनों के मेल गैमीट इधर भी और इधर फीमेल गैमीट मान लो, तो इनका क्रॉस हमने कराया। जब क्रॉस कराते हैं तो हमने कहा इसका क्रॉस इसको पकड़ लेना और इसका क्रॉस हमने इसके साथ करा दिया। हाथ इसी पर रखे रहेंगे जब तक कि क्रॉस ना करा दें। तो इधर से कैपिटल टी आया और इधर से स्मॉल टी हो गया। फिर अभी इसी को, इसी का क्रॉस इन दोनों के साथ कराना है। अभी एक रह गया है तो इसका क्रॉस इसके साथ करा दिया। और इसमें भी क्या है आपको ध्यान रखना है, कैपिटल टी स्मॉल टी। अब इस पे से हाथ हटा लेंगे दो बार। अब इसको देखते हैं तो इसका क्रॉस कराएंगे, तो हमने कहा इसका क्रॉस कराने के लिए एक बार इस पर हाथ रखेंगे और इससे करा देंगे इसका क्रॉस, और यहाँ पर क्या निकल कर आएगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर हाथ नहीं हटाना है, फिर से आपको क्या करना है, यहाँ पर ही इस वाले से क्रॉस दिखा देना है और इसको कह दिया कैपिटल टी इधर से आया और स्मॉल टी इधर से आया, और अब हटा देंगे दो बार। तो ये एफ वन जनरेशन आ गई, आपकी पीढ़ी वन आ गई, जिसे कहते हैं F one generation, F one पीढ़ी बोलते हैं जिसे। अब एफ वन जनरेशन में आप देखोगे तो कैसे प्लांट नजर आ रहा है आपको। आप कहोगे एक तो लंबा है, अब हमने कहा यहां पर देखो लंबा ही अपना करेक्टर प्रदर्शित कर देगा। जैसे एक रो में लंबे इंसान को खड़ा कर दिया जाए और पीछे, वैसे तो लाइन लगाते हैं तो छोटे-छोटे आगे रखते हैं, तो आगे ना रखकर हमने कहा लंबा आगे खड़ा कर दिया और छोटों को पीछे। अब हम आपसे कहें कि बताओ कितने बच्चे हैं तो आप बता पाओगे? नहीं, क्योंकि लंबे वाले ने पीछे वालों को ढक दिया। तो यहाँ पर भी जो लंबा वाला है वो पीछे वाले अपने करेक्टर को शो नहीं होने देता है। तो यहाँ पर लंबे ही निकल कर आते हैं और लंबे में ही आपको ध्यान रखना ये लंबे भी कैसे होते हैं, सब में लंबा है, इसमें भी लंबा है, इसमें भी लंबा है, इसमें भी, इसमें भी। तो हमने कह दिया ये लंबे हैं। एफ वन जनरेशन में सभी पौधे कैसे हैं, लंबे। ठीक है, अब कैसे लंबे हैं तो आपको ये बताना है, शुद्ध नहीं है, इसमें कुछ ना कुछ मिलावट है, ये बौना भी है लेकिन दिख नहीं रहा है, तो हमने लिख दिया विषम। आपको ध्यान रखना है विषम, विषम लंबे पौधे प्राप्त होते हैं किसमें, एफ वन जनरेशन में। तो आपको ये दिखाना है यहां पर कि जो ये वाली जनरेशन आती है एफ वन जनरेशन, इसमें सभी प्लांट आपको कैसे नजर आएंगे, तो आप लिख सकते हो ऑल प्लांट हेट्रोजाइगस अब देखो ये हेटेरोजाइगस का मतलब ही क्या होता है, विषम, है ना, सभी विषम पौधे हैं, आपको ध्यान रखना है, सभी हेटेरोजाइगस लॉन्ग प्लांट आपको दिखाई देते हैं। अब ये एफ वन जनरेशन आई है, तो एफ वन जनरेशन में इसी में हम पढ़ते हैं जो मेंडल ने लॉ दिए हैं प्रभाविता का नियम। तो प्रभाविता का नाम नियम यहीं तक चलता है कि मेंडल का प्रभाविता का नियम लिखिए, तो आपको इतना लिख देना है कि एफ वन जनरेशन में जो लक्षण अपने जो अपने लक्षणों को प्रभावित करता है, दिखाता है, उसे डोमिनेंट कहते हैं। जो अपने लक्षणों को छुपा लेता है उसे रिसेसिव या अप्रभावी कहते हैं। तो एफ वन जनरेशन में कौन अपने लक्षणों को दिखा रहा है, तो आप कहोगे लंबा वाला अपने लक्षणों को दिखा रहा है, तो इसको कह देंगे प्रभावता का नियम। जो अपने लक्षणों को दिखाता है उसे कहते हैं प्रभावता का नियम। अब हमने कहा इसका फिर से आपको सेल्फ क्रॉस कराना है। अभी इस एफ वन जनरेशन का सेल्फ क्रॉस करा दिया, तो आपको ध्यान रखना है एफ वन जनरेशन, जनरेशन का जब सेल्फ क्रॉस कराते हैं कराते हैं तब या तो एफ टू जनरेशन में, तो एफ टू जनरेशन में आपको ध्यान रखना है यहां पर कि क्या निकल कर आएगा, यही है। हमने कहा यहां पर क्या था, ये आपके विषम लंबे पौधे थे और यहां पर इधर भी विषम लंबे पौधे दिखा दिए, लिख भी दिया विषम लंबे पौधे, और यहां पर भी है विषम लंबे पौधे, विषम लंबे पौधे। तो ये है क्या, एफ वन जनरेशन है। अब हमने कहा इसका भी हम क्रॉस कराएंगे, तो क्रॉस कराने के लिए हमें फिर से अर्धसूत्री विभाजन करना पड़ेगा, म्यूसिस, और जिससे गैमेट बनाएंगे। और गैमेट कैसे बनते हैं, तो हमने इसमें कर दिया अर्धसूत्री विभाजन, यहां पर म्यूसिस कर दिया और इसको अलग-अलग कर दिया। एक कैपिटल था तो कैपिटल, एक स्मॉल था तो स्मॉल लिख दिया, और ये क्या बन गया आपके गैमेट। ऐसे ही यहाँ पर भी हमने गैमेट का फॉर्मेशन कर दिया, यहाँ पर भी गैमेट बना दिए। तो यहाँ पर भी एक कैपिटल है, एक स्मॉल है, और ये बन जाते हैं आपके गैमेट।
अब इनका जब हम क्रॉस कराते हैं तो हमने कहा इसका क्रॉस कराया, तो हमने कहा इसका क्रॉस इन दोनों से कराना है, तो इस पर हाथ रख लिया और इसके साथ करा दिया, तो ये आ गया आपका कैपिटल टी कैपिटल टी। फिर इसका क्रॉस हमने इसके साथ करा दिया, तो यहाँ पर क्या आया, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर इस पे इसका क्रॉस हमने इसके साथ करा दिया, तो इसमें भी कैपिटल टी स्मॉल टी, और इसका क्रॉस हमने इसके साथ करा दिया, स्मॉल टी स्मॉल टी। अब आप देखोगे ये आपकी आती है एफ टू जनरेशन, मतलब दूसरी पीढ़ी आपकी स्टार्ट हो गई। एक पीढ़ी चली गई, आप लोग चले गए, दूसरी पीढ़ी आ गई। तो ये है आपका एफ टू जनरेशन में। तो एफ टू जनरेशन में जो हमें प्लांट नजर आए, तो यहाँ पर देखो एक शुद्ध नजर आ रहा है, दो आपको कैसे नजर आ रहे हैं, हाइब्रिड विषम लंबे पौधे, और एक बौना पौधा। अब आपसे कहें कि बताओ जीन प्रारूप, दो वर्ड आपने पढ़े थे कि Monohybrid Cross में आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर जो Monohybrid Cross होता है उसमें एक वर्ड आपने पढ़ा था जीन प्रारूप, और एक वर्ड आपने पढ़ा था लक्षण प्रारूप। प्रारूप। तो जीन प्रारूप किसे कहते हैं, लक्षण प्रारूप किसे कहते हैं, आपको ध्यान रखना है कि जीन प्रारूप जीन की संरचना को देखकर बताना पड़ेगा, और लक्षण प्रारूप में बाहर से ही देखकर आपको पता चल जाए कि कौन लंबा है कौन छोटा है। तो अब आप यहां से Monohybrid Cross में आपसे पूछें कि बताओ जीन प्रारूप या लक्षण प्रारूप क्या होगा, तो आप देखकर बता सकते हो। यहां पर देखोगे तुरंत बता दोगे कि लंबा, यहां पर देखोगे तुरंत बता दोगे लंबा, क्योंकि बौना तो दिखता नहीं है। यहां पर देखोगे तुरंत लंबा, लेकिन यहां पर दोनों ही बौने हैं तो दिख जाएंगे, तो आप क्या कहोगे बौना। तो आपसे कहें बताओ, देखकर ही आपने बता दिया तो क्या कहलाएगा, लक्षण प्रारूप। जब आप देखकर ही तुरंत बता दो तो वो कहलाएगा लक्षण प्रारूप। तो हम आपसे कहें बताओ लक्षण प्रारूप यहाँ पर Monohybrid Cross में कितना है, तो आप कहोगे ये लंबा, ये लंबा, ये लंबा, ये बौना। तो कितने लंबे हो गए, तीन लंबे और एक बौना। तो आपका अनुपात क्या आ जाएगा, जो रेशियो है लक्षण प्रारूप का आपको ध्यान रखना है तीन एक।
क्यों तीन? क्योंकि तीन आप कहोगे लंबे हैं, हैं तो लंबे भाई, चाहे विषम हो लेकिन है लंबे, क्योंकि ये दिखेगा ही नहीं, क्योंकि हमने यहाँ पर पहले ही कहा था जो प्रभावी होते हैं वो दिखते हैं, अप्रभावी वाले नहीं दिखते। देखो यहाँ पर क्या है, कैपिटल और स्मॉल टी, तो लंबा तो ही दिख रहा था, तो यहाँ पर भी तो लंबा ही बोलेंगे हम, क्योंकि छोटा वाला दिखता नहीं है। तो यहाँ पर भी हमने कह दिया लंबा और एक क्या आ गया, बौना। तो ये हमारा क्या हो गया, देख ही हमने बता दिया लक्षण प्रारूप है हमारा। लेकिन जीन प्रारूप में आपको जीन देखना पड़ेंगे, बिल्कुल सेम उसके ही जैसा देखना पड़ेगा आपको। अब उसके जैसा यहाँ पर एफ टू जनरेशन में आप जीन प्रारूप निकालोगे तो कितना होगा, तो आप देखोगे यहाँ पर शुद्ध लंबा पौधा। तो क्या शुद्ध लंबा पौधा और भी है कहीं एफ टू जनरेशन में ऐसा? तो आप देखोगे यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। तो हमने कह दिया एक रेशो निकल कर आ रहा है। अब यहाँ पर देखा, यहाँ पर देखा कैपिटल टी स्मॉल टी, तो कैपिटल टी स्मॉल टी जब देखते हैं तो इसके जैसा एफ टू जनरेशन में और कोई है? तो आप कहोगे हाँ एक ये है, तो एक ये, एक ये कितने हो गए, दो। क्या और है? और नहीं है। तो हमने कह दिया यहाँ पर दो, क्योंकि एक से है। जीन प्रारूप में बिल्कुल सेम देखना है आपको जीन क्या। अब हमने आगे बढ़ा, ये भी देख लिया, ये भी देख लिया, इसको देखा तो इसके जैसा क्या और कोई है? नहीं है। स्मॉल टी स्मॉल टी एक ही है, तो एक लिख दिया। तो ये आ जाता है आपका जीन प्रारूप। तो आपसे पूछे कि Monohybrid Cross में एक संकरण संकरण में जो रेशो होता है, अनुपात जीनोटाइप और फिनोटाइप कितना होता है, तो आपको ध्यान रखना है ये लक्षण प्रारूप थ्री अनुपात एक होता है और जीन प्रारूप आपका वन टू वन होता है। या आप इसको वैसे भी लिख सकते हो, अब ये भी आप लिख सकते हो विषम लंबे पौधे, दो क्या है, विषम लंबे पौधे हैं, एक क्या है यहाँ पर बौना पौधा है, और ये क्या है, शुद्ध लंबा पौधा है, और उधर भी आपको शुद्ध बौना पौधा मिलेगा, ये शुद्ध बौना पौधा है। तो इसीलिए तो ये जीन प्रारूप निकाले। अब दूसरा नियम मेंडल का, इसी पे वो भी ला, यहां तक तो पहला था, अब दूसरा नियम लग जाता है मेंडल का, पृथक्करण का नियम। क्या पृथक्करण का नियम? उसमें एक ही करेक्टर को ध्यान में रखकर क्रॉस कराते हैं, लेकिन यहां पर देखो एक करेक्टर अपने आप से अलग हो रहा है। क्या अलग हो रहा है? एक करेक्टर देखो जो यहां पर लिखा था, पौधे की लंबाई, लंबा और बौना, क्या यहाँ पर नहीं मिल रहा है? एक करेक्टर के लिए ये सदैव अलग होते हैं। कैसे अलग हैं? देखो यहाँ पर लंबा, और यहाँ पर ये बौना, तो एक करेक्टर मिल गया। तो एक करेक्टर के लिए ये गैमीट फॉर्मेशन के समय जब एफ टू जनरेशन आती है तो लंबे समय तक पड़े रहते हैं, लेकिन गैमीट बनता है। गैमीट फॉर्मेशन के समय ये पृथक हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। देखो गैमीट जैसी ही बना, यहाँ पर देखो एक साथ रह रहे थे, तो एफ वन जनरेशन में ये लंबे समय तक ऐसे ही पड़े रहते हैं, पड़े हैं बेचारे, यहाँ पर पड़े हैं। दूसरे नियम की बात करें, और जैसे ही गैमीट बनाए, देखो गैमीट बनाते ही इन्होंने क्या पृथक हो गए, ये देखो अलग हो गया, ये अलग हो गया, एक लक्षण के लिए। तभी इसको क्या कहते हैं, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या पृथक्करण का नियम भी बोलते हैं। तो ये था हमारा Monohybrid Cross. ध्यान में रखकर आपके दो लॉ कंप्लीट हो जाएंगे, मेंडल के दो लॉ, तीन लॉ हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है।